प्रेणा कथा वो जिन्दा थी एरपोर्ट पर पंक्ती बे खड़े हुए पलाश ने इधर उदर देखा और दिली से मुंबई जा रहा था सुभर साथ बजे के उड़ा थी काफी लंबी पंक्ती थी पलाश ने अंधाजा लगा लिया था के उसका नंबर आने में करीब 20 मिनित तो लगने ही वाले थे उसने पीछे देखा तो उसकी आँखे एक जगा पर रुख गई सबसे पीछे खड़े एक आदमी के सामने एक लड़की खड़ी थी वो पहचान गया वो पिया ही थी वो एकदम दंग हो गया था उस लड़की को देखकर उसको अपनी आँखों पर विश्वास ही नहीं हुआ उसने तो सुना था के पिया की तो अमेरिका के लोस एंजलेस में एक काद गटना में मिर्तिय हो गई थी उसको याद आया कि उस दिन कॉलेज में गहरा शोक सा गया था सभी लोग उसको पसंद करते थे और उस दिन अचानक उसकी मिर्तियों का समचार आते ही पूरा कॉलेज शोक में डूप गया था लेकिन अब वो लड़की उसकी पंक्ती में खड़ी थी और वो उसको देख रहा था उसने एक पार फिर से देखा कि कहीं कोई गलती तो नहीं हो रही थी लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था वो पिया ही थी वो तुरंती अपना इस्थान छोड़कर पीछे चला गया और पिया के सामने खड़ा हो गया उसको देखते ही पलाश के दिल की धड़कर बढ़ दी वो थी इतनी खुबसूरत कॉलेज में भी वो उसका दिवाना रहा था पलाश को देखते ही पिया के चेहरे पर चमक आगी और वो मुस्कुराने लगी उसने पलाश को पहचान लिया था पलाश ने अपने आपको सभालते हुए का क्या यह तुमी हो पिया मुझे तो अपनी आँखों पर विश्वाश ही नहीं हो रहा है उसने अपना हाथ पिया की तरफ बढ़ा दिया पिया ने मुस्कुराकर उसका हाथ ठामते हुए का हाँ पलाश मैं ही हूँ और कोई कैसे हो सकता है तो मुझे जिन्दा देखकर चकित हो है कि नहीं पलाश बिचारा सिर्फ अपना सारी इलाकर रह गया वो अभी तक बहुत गवराय हुआ था पिये न कहा मैं जानती हूँ के कॉलेज में सबी ने मुझे मरा हुआ मान लिया था लेकिन मैं जिन्दा हूँ बिलकुल जिन्दा तुम्हारे सामने वो मुस्कुराते हुए फिर बोली वो अमेरिका में हुआ सड़क एक्सिडेंट बहुत ही बहनक था परंतु समय से डॉक्टर आगे और मुझे बचा लिया गया मुझे दो महीने अस्पटाल में बिताने पड़े थे दो महीने तक मैंने किसी को सूचना नहीं दी और सबने मुझे मरा हुआ ही मान लिया मेरी ही गलती थी शाय I am sorry पलाश ते का नहीं हम सब की गलती थी हमने ना तो तुम से और नहीं तुमारे परिवार से संपट करने के कोशिश की थी तुम नहीं जानती वो समय मैंने कैसे बिताया था मैं तो महीनों ही दुख में डूबरा था पिया ने पलाश की आँखों में जहब कर देखा और फिर उसके चेहरे को छोकर करा जो बीट गया वो बीट गया अब तो मैं मालूँ है कि मैं जिन्दा हूँ भूल जाओ सब बीटी बाते और मुझे बताओ कि किया हम कल मंबई में कहीं मिल सकते हैं और पुराने दिनों को याद कर सकते हैं अगले दिन पलाश और पिया की मुलाकात मुंबई के एक शांदार होटल पे हुई वो उस होटल में ही रह रही थी वो कमरा आठवी मंजिल पड़ था खिलकी से दूम उर्ट तक फैला हुआ समत्र दिख रहा था दोनों खिलकी के पास खड़े हुए नीचे के द्रश्य को निहार रहे थे उनके काफी के कप पीछे एक मेज पर रखे हुए थे कमरा एक्दम ठंडा था एर कंडिशनर बढ़िया काम कर रहा था पीर ने कहा कॉलेज से आए हुए भी एक वर्श हो गया है कितना कुछ हो गया है इस दौरा लेकिन मैं अपने दोस्तों को भूल नहीं सकती मुझे तुम सभी बहुत याद आते थे सब लोग अब कहा है क्या कर रहे है लोकेश कहा है क्या तुम उसके संपत में हो पलाश ने कहा हाँ वो मेरे घर के पास ही रहता है वसत बिहार में पिछले साल वो भी अमेर का गया था करीब 6 मेहने के लिए कोई व्यापार का काम था उसके पिता जी था वो कुछ दिन पहले ही वापिस आ था पिया ने एक गहरी सांस ली और फिर जाकर विस्तर पर बैठ दी ना जाने क्यों मैं लोकेश के बारे में बहुत सोच रही थी मुझे नहीं मालूं क्यों लेकिन एक बार उसको मिल लेती तो अच्छा होता पलाश को कुछ दर्द हुआ क्योंकि वो नहीं जानता था कि पिया के मन में लोकेश के प्रती कुछ था वो सोचने लगा कि क्या वो लोकेश से प्रेम करती थी पर उसने पिया से का हाँ हाँ क्यों नहीं तुमको मिलना चाहिए लोकेश पिया के आखों में चमक आ ली ये एक सर्प्राइज होगा उसके लिए प्लीज उसको फोन करके मिलने का समय ठिक कर लो दिल्ली में मैं दिल्ली आ जाओंगी लेकिन उसको ये मत बताना कि मैं मैं भी आ रही हूँ अगले सनिवार पलास ने फिरोजशा कोटला फोर्ट के मैदान पर पिकनिक मनाने का कारकरम बनाया उसने पिया को सुचना दे दी वो बोली ठीक है तुम लोकेश को किले के पिछे बहिए देना अकेले ही वो इहरान हो जाएगा मैंने उसको बहुत कुछ कहना है पलास ने लोकेश को फोन कर दिया वो भी आने को तैयार हो गया लेकिन वो पूछने लगा कि कौन से लग्य की उससे मिलना चाहती थी पर पलास ने नाम नहीं बताया तब तक पलास को पका विश्वास हो चुका था कि पिया और लोकेश के बीच में प्रेप प्रसंग गता शायर इसलिए तो वो लोकेश से अकेले में बिलना चाह रही थी पलास को बुरा महसूस होने लगा सारे दसमदी के आसपास लोकेश और पलास कार से फोक पहुँच गए पलास गाड़ी चला रहा था पिया आकेले ही आने वाली थी आकाश एकड़म साफ था और मौसम बहुत ही सुहाना था बहुत से लोग वहाँ पर पिकनिक बनाने के लिए आचुके थे पलास और लोकेश मैदान में जाकर एक बेंच पर बैढ़ गए लोकेश ते का कहा है वो तुम्हारी रहस समय लड़की ये लुकाच सिपी को कर रहे हैं पलास पिया को प्रेम करता था पर अब ये साफ था कि वो लोकेश से प्रेम करती थी क्या वो नहीं जांती कि लोकेश कॉलिज के समय में कितना बदनाम था उसके बहुत सी लड़की उसे सम्मंद थे उसके नाम के साथ बहुत से कान पे जूड़े हुए थे क्या लोकेश ने पिया को भी अपने जाल में फसा ली था आदे गटे तक दोनों बैठे इधर उधर की बाते करते रहे तब ही पलाश का फोन बजने लगा पिया का फोन था उसने पलाश को कहा के वो लोकेश को फोन के पीछे बेढ़ दे पलाश ने लोकेश से कहा लो भाई तुम्हारी लड़की दोस्त आ गई है तुम किले के पीछे चले जाओ और उससे मिल लो लोकेश भी बहुत उच्चुक था वो जल्दी से उठकर फोर्ट के पीछे की तरफ चल दिया पलाश बज़ पर बैठा उसको जाते हुए देखने लगा कुछ दियर के बाद पलाश अपने फोन पर व्यस्ट हो गया और अपने मैसेज और ईमेल पढ़ने लगा करीब 15 मिनिटों के बाद पलाश ने एक पुरुष की बहुत जोर के चिलाने की आवाज सुदी वो आवाज किले के पिछे से आई थी वो जल्दी से उठा और आवाज की तरफ दौडने लगा कुछ वाज भी उसके पिछे दौडने लगे किले के पिछे का शेत्र एकदम सुनसान था पलाश ने दर देखने लगा पर कुछ भी नहीं दिखा अचानक उसने कुछ दूरी पर जमिन पर एक व्यक्ति को गिरा हुआ देखा वो दौर कर उसके पास दिखा जैसे उस तो उस व्यक्ति को देखा उसका दिमाग सुननों हो गया लोकेश जमिन पर गिरा हुआ था लोकेश की आठे खुनी लिए थी जैसे उसने कोई भैनक चीज देख ली थी उसके मूँ से जाग मी कर रही थी पलाश ने लोकेश के नाग के आगे हाथ रख कर देखा लोकेश मर चुका था पिया कहीं भी नहीं थी पलाश तो भैके मारे कापने ही लगा एक घंटे के बाद पलाश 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 को ले जाए जा चुका था उसने पिया से संपर कसाधमे का प्रयास किया पर पिया ने फोन ही नहीं उठाया पलाश पलाश से कई प्रश्ट किये कुछ दर्गे बाद उन्हें पलाश को जाने दिया उसको कहा गया कि अगर जिर्वत हुई तो वो उसको फिर से बुला लेंगे पुलिस स्टेशन से निकल कर पलाश सिधा फोर्ट के पिछले भाग में गया और पिया को तलाश करने लगा पर कुछ भी हासिन नहीं हुआ उसने लोगों से भी पूछा परंतू किसी ने भी वैसी किसी लड़की को वहां नहीं देखा था रात को पलाश के अंकल मिश्टर उमापती ने फोन उसको फोन किया उसके अंकल आईपी एस अफसर्थ है उन्हें ने पलाश को ग्रेटर के लाश में अपने घर पर बुलवाए रात को लगवर नौ बजे डिनर समाप दुआ उसके अंकल और पलाश दिन की घटना की चर्चा कर रहे थे अंकल ने कहा है तो बहुत ही अनुठा मामला लाश की जांस के बाद ये मालम चलाया के लोके इस दिल की धड़कर रुकने के कारण मरा था शायद वो किसी चीज को देखकर बहभीत हो गया था हम अभी कुछ भी निश्चित नहीं बख सकते कि अब तुम और कुछ बताना चाहोगे इसके बारे पलाश को तो जैसे और कुछ भी नहीं मालूम था वो तो अभी भी आहराम था कि वो सब कैसे हो गया था वो इस रहसे को बिल्कुल भी समझ नहीं सका था और फिर पिया भी तो गायब हो गी थी पलाश ये को जानता था कि वो दिल्ली में रहती थी पर उसके पास अग्रस नहीं था, सिर्फ फोन नमबर ही था, फोन का वो जवाब नहीं दे रही थी अचानक उसके अंकल ने कहा, लोकेश और पिया के बारे में हमको अभी और भी जाच पड़ताल करनी होगी पलाश ने अंकल को पिया के मरने के खबर और उसके अमेरिका में कार एक्सिडेंट की सब बाते बता दी थी उसने ये भी बता दिया था के पिया ही लोकेश को मिलना चाहती थी और वो भी अकेले में ही अंकल ने दो दिन के बाद फोन करके पलाश को बताया के अमेरिका में उस कार एक्सिडेंट पे उस समय कार में तीन लोग थे एक पिया, एक अमेरिकन पुरुष और लोकेश अमेरिकन पुरुष कार चला रहा था अमेरिकन पुरुश और पिया की घटना इस्थल पर ही मृत्ति हो गई थी पर लोकेश को सिर्फ कुछ चोटे ही लगी थी अंकल ने ये भी बताया के पुलिस को शंका थी के कार में ही पिया पर आकरवन भी हुआ था दुर घटना से पहले लेकिन उसको साबित नहीं किया जा सका क्योंकि उसकी लाश बहुती बुरी अवस्था में प्राप्त हुई थी पिया की लाश को वापिस मुंबई लाय गया था उसका अंतिम संसकार मुंबई में ही हुआ था तब तक लोकेश भी भारत वापिस आसुका था मुंबई की पुलिस के पास उस केस की पूरी जानकारी थी उन्होंने वह जानकारी दिल्ली पुलिस को भेज़ दी थी उसके बाद वो केस बंद कर दिया गया था अंका लुमापती के मन में बहुत गहरी शंका थी पलाश भी धीरे धीरे यह महसूस करने लगा के उस रात को अपने बिस्तर पर पलाश कलवटे बदल रहा था, उसके दिमाग में बहुत से प्रेस्ट नूट रहे थे, कुछ दिर के बाद वो उठकर बाहर बगीचे में आकर जूले में बैठ गया, अचानक उसने एक इस्तरी की आकर दी देखी, वो पिया ही थी, और वो उसक कुछ भी नहीं, उसके चेहरे पर मुसकान थी, पलाश उटकर पिया के पास गया, लेकिन वो पीछे हट गई, वो जैसे उड़कर हवा में रुक गई थी, पलाश ने लंबी सांस लेकर कहा, क्या तुमने लोकेश को मारा, उसने तुम्हारे साथ बलातकार किया था, क्या हवा में विलिन हो गई, अब शब्दों की कोई भी जरूरत नहीं थी, बहुत बहुत धन्यवाद, क्यांस पो कुछ भी, नहीं, वो जरूरत नहीं दूरत नहीं थी, पालाश तुमने दूरत वीलिन हो जाओन, स्नुमनेंड रग, आए संवाम विलिन ह想ारे संपर, चार्स हो जरूरत भी, विलिन हो गई भी, खो गिले, भी, अब धुमने, बहुत दो, के हम जरूरत भी, अme